हेलो एवरिवन आप सबका इस चैनल पे फिर से स्वागत है देखे यूपी पीसियस के लिए टेस संक्या 16 है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला कोशन है दोस्तों निम्लिकित में से कौन कुतुब उप नाम से फार्सी में कविताय लिखता था तो बताए कौन स जबाब इसका सही होगा सिकंदर लोदी जैनुल आपदिन सुसीन साहासर की या महमुद छिल जी दोस्तों सही जबाब होगा हमारा option नबर बी जैनुल आपदिन इसको कस्मीर का साशक सुल्तान जैनुल आपदिन कश्मीरी फार्ची संसक्रिट और अर्भी का विद्वान थ आपदिन ने जज्या कर हटाया और ब्राच्चे में गाएं का वद निशेद किया उसकी प्रशासन में अनेक हिंदू को उचे पदप्राप्ते इसे कश्मीर का अकबर भी कहा गया है। लोग उसके सामने बैट कर जुकते थे ये सही है। उसने भारत में नवरोज तुहार की सुरुवात की ये भी सही है। दिवान ने विजारत वित विवाक से संबन दिता ये भी सही है। तो इसका अप्शन नमबर डी सही जबाब होगा। बल्वन का जो कारे काल रहा है दोस्तों वो 1265 से 1287 तक रहा है। इसने लोहों की निती को अपनाया। बल्वन ने 40 दल का दमन किया। मंगोलों का मुकाबला करने के लिए उसने एक सैने विवाग दिवान अर्ज की स्थापना की। आपको ये याद रखना है कि स्थिवान अर्ज कौन सा विवाग है सैने विवाग। दोस्तों ये UPPCS में हमारा मिलान के लिए पूछ लेता है तो आपको एकदम ये अच्छे से याद रखना है कि दिवान अर्ज सैने विवाग। दोस्तों हमारा next question अल्लाग दिन खिल जी के संधर में कौन सा कतन सत्य नहीं है अब हमें हमें गलत कतन बताना है दोस्तों तो इसने सीडी को अपनी राजधनी बनाया एकदम सही है उसने राजस बकाया के लिए दिवाने मुक्त खराज विवाग की स्थापना की ये भी सही ह उसने दिवाने अर्ज विवाग की स्थापना की ये गलत है क्योंकि ये किसने चलाया था ये बलवन के समय का था ये अल्लाग दिन खिल जी के समय का नहीं था तो option number B इसका सही जवाब होगा दिवाने अर्ज की स्थापना जो है वो बलवन दुआरा की गई थी अल्लाग द इनको विश्व का सुल्तान प्रत्वी के साशको का सुल्तान यूग का विजेता और जनता का चारवा जैसी उपादियों से इसे विभूसित किया है नेक्स्ट हमें एक तरफ मोरे अगिन प्रांत दिये गए हैं दूसरे आग के सामने उसके राजधाने दी गई हैं मिलान कर के बताना है दोस्तो इसका कौन सा जबाब सही होगा बताइए इसका कौन सा जबाब सही होगा तो बताइए अवंती रास्ट की राजधानी कौन सी थी दोस्तो अवंती रास्ट की राजधानी थी उज्जेन कौन सी थी उज्जेन वहीं हमारी दक्षिन पत की राजधानी थ थी हमारी तोसली तो इसका अप्शन नंबर डी सही जवाब है दोस्तों नेक्स्ट है भारत के संग्य नियायले के बारे में कौन सा कथन सकती है आपके सामने दो कथन दिये गए हैं आपको बताना कौन सा सकते हैं जो संग्य नियायले की स्थापना एक अक्टूबर 1935 को ही थी दोस्तों एकदम सही जवाब है इसके पर्थम नियायदीस सर मौरियर ग्लेवर थे ये भी एकदम सही जवाब है 1935 अधिनियम में हुई थी जो भारा सरकार का अधिनियम आया था 1935 उसके अंतरगत दियुती लेकिन ये जो नियायले की स्थापना हुई थी वो 1937 में हुई थी दोस्तों और इसके पर्थम नियायले सर मौरिय ग्लेवियर थे आपको ये ध्यान रखना है आपको जो पहला वो नियायले स्थापित किया था उसका भी सर एलिजा इंपे उसके मुखे नयायदिस बने थे और जो हमारा संगे नयायले था जो आगे जाके सुप्रीम कोड बनेगा उसके पर्थम मुखे नयायदिस कोन थे सर मौरिस ग्लेवियर बारा सासना दिनियम 1935 के अंतरगत संगे नयायले किस्ता अपना 1937 में की गई थी सन 1950 में इसे भारत के सुप्रीम कोड के रूप में कारे करना प्रानम कर दिया सर मौरिस ग्रेवियर पर्थम मुखे नयादिस थे नेक्स्ट है हमें बताना सामने जो लिखा है उसके वो सही है या गलत है संग साशित छेत्र अधिनिय साशित अधिनियम 2022 तो दोस्तों इसका सही जबाब होगा आप्शन नमबर ।क्योंकि ये सारे की सारे सुमेली थे हैं संग्साजी छेत अधिनियम कब बनाता है 1963 में राश्ट राज़ा निचेत्र कब बनाता नाइंटिन ने सांध अधिनियम कब बनाता दोस्तों आपके सामने चार ओप्शन दिये गए हैं आपको बताना है किस से ये हो सकता है तो दोस्तों इसका सही जबाब होगा हमारा संसत द्वारा विधान की सामानने परकिरिया में साधरन बहुमत से राज्यों का पुनरगटन क्या जा सकता है या उसकी सीमाओं में परिव परिवर्तन करने ना बदलने यह सीवा में परिवर्तन के संबद में बिना राज्य की अनुमती के कदम उठा सकती है आपको यह दिहान यहां पर रखना है बिना राज्य की अनुमती के नेक्स्ट कोशन है दोस्तो निमलिकित में से कौन नदियों द्वारा निक्षेपण से निर्मित इसला करती है बताई इसका सही जवाब कौन सा होगा तो दोस्तो इसका सही जवाब होगा हमारा इसका जो है जलोड़ पंक जो है वो नदियों के निक्षेपण से होता है दोस्त गोखुर जूल है वही नदियों के निक्षेपण से निर्मित स्ला तो इस कारण इसका option number A सही जवाब है next इस्थीर जल में तेल का छिड़काव मच्छरों के परजनर को किस प्रकार रोकता है आपके सामने चार option दिए गए हैं बता ही सही जवाब क्या होगा दोस्तो इसका सही जवाब होगा दोस्तो जो तेल का छिड़काव है वो पानी में इसे परष्ट सनाव को घटा देता है तेल जल के परष्ट सनाव को कम करता है इसके प्रणाम सरूप मच्छरों के लारवा जो होते हैं वो डूप जाते हैं और प्रजनर के लिए लारवा को प्रयाप्त समय नहीं मिलता इससे मच्छर के प्रिजिनन पर अंकुस लगाने में सायता मिलती है नेक्स्ट जब एक प्रकास कुंच कुलाइडरी विलियन या फाइन पर्टिकल पर पर पड़ता है तो पुंच का मार्ग द्रस्टी गोचर होता है इसका कारण क्या है बताईए इसका सही जबाब क्या होगा तो दोस्तों इसका सही जबाब होगा हमारा option number द्रस्टी क्या होगा कोई किरण वातवरण के फाइबर पार्टिकल या कॉलाइडरी विलियन पर पढ़ती है तो एक पत्थ दिखाए देता है इसे ही हम ट्रिंडल परभाव कहते हैं नेक्स्ट है निम्लिकित कतनों में से कौन सा कतन सही है आपके सामने तीन ओप्शन दिए चार ओप्शन दिए ग नहीं है क्योंकि विद्यूत मोटर जो है वो विद्यूत उर्जा को यांतरी उर्जा में बदलती है तो इसकारण यह गलत है तो हमें सही बताने हैं तो यह कडिया और यह कडिया और यह कडिया ऑप्शन नमबर भी ही हमारा बसता है तो विद्यूत जेनरेटर विद्यूत के प्रेड़क के सिध्धान पर कारे करता है एक दम सही है लंबी गोलाकार कुंडली जिसमें विद्यूत परवा हो रहा हो कि विद्यूत के केंदर में चुम्बक्या छेदर सीधी रेखा के सामान अंतर होगा ये भी एकदम सही है दोस्तों जो विद्यूत मोटर है वो हमारा विद्यूत उर्जा को यांतरी उर्जा में बदलती है और विद्यूत जनरेटर होता है ये यांतरी उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदलता है ये विद्यूत चुम्बक्या प्रेणा सिध्धान के अधार पर कारे करता है नेक्स्ट निमलिकित कतनों के सही उत्तर बता हैं बताई इसका कौन सा जबाव दोस्तों सही वह होते हैं वह मतलब जो मतलब होता है सब आते हैं वो ठील है ना सकाका हरी जाता है पचांद वह जादधी होता है तो पहला इसका कथन तो गलत हुआ, अब हम इसका कारण पढ़ लेते हैं, दोस्तों, ऐसे कथन और कारण वाले कोश्चन में, दोस्तों, एक अच्छी बात, अगर एक भी कुण सा भी कट जाता है, तो अप्शन अपना पता चल जाता कि सही जवाब क्या होगा, अब हमारा अप्शन नम अड़ी आथ तक जाता है, जा बोजन का अधिकांस भाग पाचीत अफ्शोसित है, सैलूलोज युक्त होने के कारण पाचीत और अफ्शोसित होने में मास से जादा समय लेता है, इसलिए घास खाने वाले साकारी जानवरों की छोटी आथ लंबी होती है, नेस्ट लेजर व बताना लेजर का उप्योग कहां होता है, फाइनली ये पूछा इस कोश्चन में गया है, तो बताएं कहां होता है, हमारे सामने ऑप्शन दिये गया है, सही जवाब बताएं दोस्तों क्या होगा, ऑप्टिकल कम्निकेशन में होता है, बारकोड स्कैनिंग में होता है, डिव में होता है किस किस में ऑप्टिकल संचार में डीवेडी को पढ़ने और समझने में पारकोड को स्कैन करने में हतियारों में लक्से से पर्तिबिंदित तलासने और फिर उचित प्रहार करने में कीमो थेरपी यानी के ट्यूमर के लाज में होलोग्राफी नाभिक शोध आदी म में इसका प्रियोग होता है नेक्स्ट हमारे सामने मतब सूची दी गई है मिलान करने आपको बताना है सही जबा कौन सा होगा दोस्तो एस्पिरिन एस्पिरिन बताइए क्या है एक दर्द नाशक है वहीं हमारा जो है एस्पोर्टम एस्पोर्टम क्या है वहीं हमारी पिक्चर ओफ आयोडीन क्या है यह रोगाणू रोधी है तो इसका आरण इसका सही जबाब होगा दोस्तो ऑप्शन नमबर बी नेट्स्ट है हमारा गूगल क्लास एक ऑप्टिकल हैड माउंटेड डिस्प्ले के साथ एक प्रकार की पहनने योग्य तकनीक है निमली कित्मेंसे किन मामलों में यह उप्योगी हो सकता है बताये कौन सा जबाव होंडा साही होगा दोस्तो इसका सही जबाब होगा हमारा यह हैёт प्रयोककृताओं के दैनिक आदतो पर नजर रंख सकता है शही यह चेहरे पर अभी व्यक्तियों का विशलेशन कर सकता है और व्यक्ति की उमर बता सकता है तब लिंक का भी पता हिया लगा सकता है Google Glass जो है Google Glass के बारे में बात हो रही है उन लोगों के लिए मददकार है जो संक्रामा की विकलांगता जैसे Octism से पेडित हैं यह द्रस्टी बादित व्यक्तियों को लाप पुचा सकता है तो सारे के सारे option हमारे इसके सही है इसका रण option number D इसका सही जवाब होगा दोस्तो Google Glass को Google ने विक्सित किया है विक्सित किया इस संबद में तक्नीक ने काफी प्रगती की है Google Glass की तक्नीक काफी विक्सित हो गई है इसमें एक टचपैड उच दक्सता का कैमरा LED डिस्पले आधी का प्रियोग होता है जिसका इसका उप्योग विग्विन आयामों में होता है जिनमें Android एप से सूचनाई पाने से लेकर विग्विन रोगों से लड़ने तक की सूचनाई प्राप्त करने में साहता मिलती है जैसे और अंधापन दोनों के लिए उप्योगी हो सकता है बताइए इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तो तरलता और समायोजन सुवजादो है वो रैपो और रिवर्स रैपो के जरिये तरलता समायोजन का एक मैध पून उप करने है तो अप्सन नमबर A इसका सही जवाब होगा और रिवर्स रैपो रेट का विवेक पून निती के रूप में प्योग कर रही है क्यों? क्योंकि मुद्रा बजार में तरलता की मातरों को परभावित किया जा सके लगू आपदिक ब्यास दरिया कोल दरों को स्थिर किया जा सके रैपो और रिवर्स रैपो को अप्योग करने से यह निती तरलता सामायो जन सुईधा कलाती है नेक्स्ट सेज के दुवारा कौन से विशेश अदिकार का लाब उठाया जा सकता है आपके सामने तीन ओप्शन दिये हैं बताइए इसका सही जबाब क्या होगा दोस्तो तो दोस्तो सेज के दुवारा इसे सेवा कर से छूट मिलती है एकदम सही है इसके विकास करताओं के लिए सभी कच्चे माल को कर्या सुल्क छूट मिलेगी ये भी सही है सेज के दुवारा इससे संबद इकाईयों को सदा के लिए आईकर से पूरी छूट मिलती है दोस्तो ये भी सही है नहीं ये इससे सम्मद इकाईयों को सदा के लिए आईकर से पूरी छुट नहीं मिलती है ऐसा कोई भी मतलब विशेशा दिकार नहीं है जिससे सदा के लिए आईकर को पूरी छुट मिलती है तो आप्से नमबर 20 का सही जबाब होगा विशेश आर्थिक छेत्र यानिके सेज स्पेशल एकनोमिक जोन का विकास करने का परमुक उदेश्य निर्याद प्रोसाहन करना है यानिके निर्याद को बढ़ावा देना है क्या करना है निर्वियात को सेज का जो उदिश से है दोस्तों वो निर्यात को बढ़ाना है इसके लिए सेज को अनेक विशाशादीकार प्रदान किये गए जैसे सेज के कोरप्रेटिर का पहले पांच वर्सों तक कोई आया दिगी नहीं करनी होगी यानिके पहले पांस साल तक कोई भी मतलब कॉर्परेशन जो है उसको पांस साल तक कोई आए नहीं इंकम टेक्स नहीं देना है अगले दो वर्सों तक कर का मातर पर 40% देना होगा इसी परकार सेज के विकास करताओं को सभी कर कच्छे परधात पर किसी कर या शुल्क से होगी नेक्स्ट वैसी वस्तुएं जो उब्भोकताओं के आए के विप्रीद दिसा में गती करती है कहलाती है वह समानने वस्तुएं कहलाती है वह निकस्ट वस्तुएं कहलाती है विलासी वस्तुएं कहलाती है इनमें से कोई नहीं वैसी वस्तुएं जो उब्भोकता की आ बस्तों की निम्गुणवत्ता से अच्छी गुणवत्ता के उस्तानंतरित हो जाता है। जैसे जैसे हमारा इंकम बढ़ती जाती है, अच्छी गुणवत्ता की हो और हम बस्तों को खरीदना शुरू कर देते हैं। यही कारण है कि आई में व्रद्धी के साथ निर्कस्ट वस्तों की मांग घट जाती है, आता है निर्कस्ट वस्तों की मांग और आई के बेच वे प्रिसंबंध होता है, यानि कि जैसे जैसे आई भड़ेगी, हम अच्छी कुलिटी की चीज़ें खरीदने को प्रिफर करती है नेक्स है निमलिकित में से कौन सकतन सही है बताइए इसका कौन सा जवाब दोस्तो सही होगा तो देखते हैं इसका सही जवाब होगा दोस्तो अमुल्यन इस्तिर विनिमेदर प्रणाली से संबंदित अबधार्णा है क्या अमुल्यन इस्तिर विनिमेदर प्रणाली से ईसका मदल कर चल रहा है उसका में चेंज कर देना वही मुदह का रieving मुद्लियन होता है मुद्रा को यह और आज का लास्ट कोशें दोस्तों पूर पर्तियोगीता में एक उद्मी को नुकसान हो सकता है। पताए किसमें लगु अबदी के लिए दिर्ग अबदी के लिए लगु और दोनों अबदी के लिए या ना तो लगु और ना ही दिर्ग अबदी के लिए पूर पर्तियों के दामें दोस्तों एक उद्गमी को लगु अबदी के लिए यानिके छोटी अबदी के लिए नुकस उत्पादन की लागत में गिरावट आती हो तो दोस्तो आज के लिए इतना ही थैंक यू थैंक यू सो मच